और अब बात कर लेते हैं बांगलादेश की बांगलादेश में बावाल थमने का नाम नहीं ले रहा है यहां पर हिंसा और हंगामे का नया वीडियो सामया है जिसमें बांगलादेश सेना के साथ में प्रदर्शनकारी की जड़ब होते हुई दिखाई दी रहे हैं और वो सेना के जवानों पर पत्थर भी फेक रहे हैं यह वीडियो बांगलादेश के गुपाल गंज का बताया जा रहा है यहां शेख हसीना की पाटी अवामी लीक के लोग प्रधर्शन कर रहे हैं इसी द्वरान उनकी जड़ब सुरक्षा कर्मियों से भी हो गए इस द्वरान सुरक्ष बड़ी खबर मिल रही है बांगलादेश से जहां पर काई जगा पर हिंदू के खिलाफ काई हिंसा के विरोध में हिंदू ने बड़ा प्रधर्शन किया है लाखों की संख्या में सडकों पर उतरे हैं हिंदू और हिंदू ने बांगलादेश में जारी हिंसा का विरोध किय यह तस्वीर आपको दिखा रहे हैं बांगलदेश की राजवानी धाका से लेकर चटगाओं और साथी पंचगर तक हिंदू ने हिंसा के खिलाफ प्रोटेस्ट किया धाका की सरकों पार हिंदू समुदा के हजारों लोगों ने प्रदर्शन किया है प्रदर्शन कर रहे लोग प्रदरों को तोड़ दिया गया है उनका उनर निर्मान भी किया जाए जो कॉंग्रेज है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कहीं भी मुसल्मानों का पकलीव होगा तो हम है पांगलादेश की सडकों पर उत्रे लाखो हिंदू हिंसा के खिलाफ मार्च हिंदूओं ने मागा हिंसा लाखों की भीर ऐसा जन सेलाब बांगलादेश में या तो उसकी आजादी के आंदोलन में दिखा था या तो अब हिंदूओं की खिलाफ वोई हिंसा के बाद दिखा है बांगलादेश की जितने भी बड़े शेहर है हर जगह हिंदूओं का जन सेलाब इंसाफ की मांग के लिए सडकों पर आंदोलन करता दिखा वो चाहे बांगलादेश की राधानी ढाका हो चटगाओं हो या फिर उत्तर बांगलादेश का पंचगड़ हो हर जगह जो तस्वीरे आई वो वहाँ हिंदूओं की एकता और उनके उपर हुई बरबर जुल्मों की कहानी को बया कर रही है बांगलादेश में हिंदूओं के उपर हुए हमलो और मंदिरों को तोड़े जाने के खिलाब सबसे बड़ा जन सेलाब चटगाओं में दिखा लाखों की संख्या में हिंदू प्रदर्शिन में दिखे और सभी ने हिंसा का जम कर विरोध किया बांगलदेश की सलकोप पर हिंदूों की खिलाब हिंसा कर तगड़ा विरोध राधानी धाका में दिखा हजारों की संख्या में हिंदू समाज के लोग धाका की सलकोप पर इंसाफ की मांग के साथ उत्रे हिंदू समदाई के खिलापोराय अत्यचारों की विरोध में बड़ी संख्या में हिंदू बांग्लदेशी नागरिक धाका में स्टारक पर उठे सेकड़ों लोगों ने सुरक्षा कानुन वस्था की स्थापना और एक धर्म निर्पेक्ष बांग्लदेश की मांग को लेकर नारे लगाते हुए राधानी धाका के शाहबाग चराहे तक मार्च भी किया उदर बांग्लदेश की उत्तर अंचल के पंचगर से भी हिंदू की विरोध प्रदर्शिन की तस्वीरे आई वहां भी सेकड़ों की संख्या में हिंदू प्रदर्शिन करते दिखे बांगलदेश में हिंसा भड़काने के बाद कई हिंदू घरों, मंदिरों और व्यवसायों को निशाना बनाये गया कई जगा हत्याएं हुई जिसके विरोध में हिंदूों के गुसा पूर बढ़ा और वो सड़क पर उतर आये बांगलदेश के प्रमुख शेरों के ब्रदर्शन कर रहे हिंदूों की वहां की सरकार से मांग है जिन की संपत्या नाश्ठुई उन्हें मुवावजा दिया जाया और जिन मंदिरों को दोड़ दिया गया, उनका अपनभन निर्मान किया जाया जिसके साथ ही रदर्शिंग कारियों ने कहा कि वो देश छोड़ने वाले नहीं है अपना अधिकार पाने के लिए सलकों पर टटे रहेंगे उधर बांगलादेश में हिंदूओं की विरोध रदर्शिंग की जलक इधर भारत में भी देखी अलप संख्या का बांगलादेश ये हिंदूओं के साथ एक जुटता दिखाने के लिए जे एन्यू में कैंडल मार्श निकाला गया बीजेपी की चात रुशाखा एबीवीपी के कारे करता हातों में कैंडल लेकर मार्श करते रज़राय बांगलादेश में अल्प संख्योगों पर हमले को लेकर भारत में सियासत तेज हो गई है बीजेपी ने विपक्ष पर इस मामने में चुप रहने का आरोप लगाया है बांगलादेश का हिंडू के लिए ये कॉंग्रेश लोग केतना बार तुईट किया कितना बार ढड़ना पदर्शन किया आज जो कॉंग्रेश है उन्होंने प्रूफ कर दिया कि दुनिया में कही भी मुसल्मानों का तकलिव होगा तो हम है लेकिन हिंडू का तकलिव है हम नहीं है हम खाली हिंडू का बीच में हिंडू को जातियों में तोड़ने का काम ही हमारा मक्षद है याद रखना जो बंगला देश में हो रहा है जो चर्चाइक हो रही थी अभी वहाँ नब्बे फीस्टी जो हिंडू बचा है वहाँ दलित समधाई से है और मैं इसलिए कहना चाहूंगा जो सब के मूँ सिलेवे हैं इसलिए सिलेवे हैं क्योंकि इनके मालूम है कि बंगला देश को हिंडू उनका वोटर नहीं होगा वो हिंदू है ये हो सकता है उसकी गल्टी हो लेकिन हम उसको गल्टी नहीं मानते हैं हम उसको मानते हैं उसका स्वभग्य है कि वो हिंदू है और उसकी रख्पा करना हम सब का ताहित को है बीजेपी के आरोपों पर कॉंग्रिस से भी पलट वार किया कॉंग्रिस के सीटेनेता जोहराम रवेश ने सोचल मीडिया प्लाटपॉम पर किये गए पोस्ट में लिखा की कॉंग्रिस पार्टी बांग्लदेश के आलपसंखिकों पर हुए हमले पर चिंता व्यट करती है पर उसी मुल्क बांग्लदेश में अंत्रिम सरकार का गठन हो चुका है लेकिन अभी भी हालात तनाफ होने है राधानी ठाका समेट कई शेहरों की सडकों से पोलिस गायब है और सेना ने पूरी तरह मोर्चा संभाल लिया है अभी भी वहाँ से हिंसा की खबरे आ रही है और इस हिंसा की आच विदेशों तक जा पहुची है लंडन और पिलन यंब में बांगल देशी हिंदू के साथ एक जुटा दिखाते हुई प्रदर्शिन किये गए लंडन में संसर्ववन के सामने सेक्रों के सख्या में लोग हातों में तकतियां लेकर प्रदर्शिन करते दिखे कर दो कर दो